सिर से लेकर पाँव तक बीमारी और उनका इलाज डॉक्टर के द्वारा किस प्रकार से किया जाता है, उनकी संपूर्ण जानकारी इस वीडियो में आपको मिलने वाली है। तो यहाँ पे सबसे पहले बात करेंगे हेडेक। हेडेक यानी सर दर्द। सर दर्द वैसे कई सारे कारणों की वजह से हो सकता है, जैसे कि हाई बीपी कंडीशन में, लो बीपी कंडीशन में, फीवर की कंडीशन में। लेकिन जो हेडेक की प्रॉपर ट्रीटमेंट दी जाती है वो हो सकती है नेप्रोक्सिन, जो कि ढाई सौ एम जी और पाँच सौ एम जी की स्ट्रेंथ में आपको आसानी से मेडिकल स्टोर पे मिल जाएगी। या तो वाइसोग्रेन, वाइसोग्रेन जो कि एक एंटी माइग्रेन कैटेगरी की medicine है, यानी किसी भी प्रकार की हेडेक जैसे अर्ध कपारी हुआ है या सर का दर्द करना हुआ तो उस कंडीशन में इनमें से कोई एक medicine दी जाती है। वैसे वाइसोग्रेन जो कि काफ़ी ज़्यादा इफेक्टिव होती है सर दर्द को ट्रीट करने के लिए। नेक्स्ट की बात करें तो टूथ पेन, अगर दांतों में किसी प्रकार का दर्द हो रहा है, दांतों में झनझनाहट हो रही है, तो उस कंडीशन पे जो medicine काफ़ी ज़्यादा डॉक्टर के द्वारा यूज की जाती है वो हो सकती है सेंसोडाइन, जो कि टूथपेस्ट फॉर्म में आती है। Ketorolac D T, ketorolac D T tablet जिसमें केटोरलैक पाया जाता है। केटोरलैक जो कि काफ़ी ज़्यादा यूज़फुल मानी जाती है दांत की प्रॉब्लम को ठीक करने के लिए। अगर दांत में किसी प्रकार का दर्द हो रहा है, इस टेबलेट को, क्योंकि डिस्पर्सल टेबलेट है, तो इसको आप आधे गिलास पानी में लेके उसमें डाल के आप पी लीजिए, 10 से 15 मिनट के अंदर रिलीफ दे देता है। नेक्स्ट की बात करें तो वो है स्टमक पेन। अगर किसी प्रकार से पेटों में दर्द हो रहा है या कोलिक पेन हो रहा हो या एब्डोमिनल एरिया में पेन हो रहा हो, तो उस कंडीशन पे जो डॉक्टर के द्वारा medicine उपयोग की जाती है वो हो सकती है मेफ्टाल स्पास, जिसमें मेफेनमिक एसिड और डाइसाइक्लोमिन हाइड्रोक्लोराइड पाई जाती है। ये medicine काफ़ी ज़्यादा इफेक्टिव होती है। दूसरे medicine की बात करें तो वह है ड्रोटावेरिन हाइड्रोक्लोराइड और मेफेनिक एसिड। ये इनमें से कोई आप एक medicine उपयोग कर सकते हैं अगर आपको पेट में किसी प्रकार का दर्द है, ऐंठन है या मरोड़ आ रही है। इसके सिवा भी कई सारे medicine और उपयोग किए जाते हैं पेट दर्द की प्रॉब्लम को ठीक करने के लिए। नेक्स्ट की बात करें तो वो है बैक पेन। अगर किसी वजह से आपके पीठ में दर्द हो रहा हो तो उस कंडीशन पे जो medicine उपयोग की जाती है वो medicine हो सकती है डिक्लोटाल एमआर, जिसमें पाया जाता है डाइसाइक्लोमिन सोडियम पैरासीटामॉल क्लोरोहेक्सासोन, जो कि एक मसल रिलैक्सेंट की तरह वर्क करता है। ये medicine काफ़ी ज़्यादा इफेक्टिव होती है। या तो आप मैक्सीजेसिक, जिसमें पाया जाता है पैरासीटामॉल और आइबुप्रोफेन, तो इन दोनों में से कोई एक medicine आप बैक पेन की ट्रीटमेंट में उपयोग कर सकते हैं। नेक्स्ट की बात करें फीवर। फीवर जो कि हर किसी को पता है कि फीवर की ट्रीटमेंट क्या होती है, तो फीवर में आप पैरासीटामॉल ले सकते हैं जो कि आपको कई सारे स्ट्रेंथ में आसानी से मिल जाएंगे। नेक्स्ट की बात करें कॉन्स्टिपेशन। अगर आपको कब्ज की शिकायत है, बार बार कब्ज बन रहा है, तो ऐसी प्रॉब्लम को ट्रीट करने के लिए कई सारे medicine आते हैं। उनमें से जो मेन medicine है जैसे कि बिसाकोडिल, डल्कोफ्लेक्स नाम से ये काफ़ी ज़्यादा पॉपुलर medicine है। सोमोथियल ये भी काफ़ी ज़्यादा पॉपुलर है।
सुमुत बी एस ए करके आती है बाउल इरिटेशन की ट्रीटमेंट के लिए, ये पाउडर फॉर्म में आती है। तो इनमें से आप कोई भी Treatment ले सकते हैं, कोई भी medicine ले सकते हैं कब्ज की समस्या को दूर करने के लिए। नेक्स्ट की बात करें तो वह है वोमिटिंग। अगर आपको उल्टी आ रही, मतली आ रही हो या आप किसी चीज़ को खाने जा रहे हो तो आपको उससे पहले मतली की प्रॉब्लम हो तो उसको ट्रीट करने के लिए जो डॉक्टर के द्वारा medicine उपयोग की जाती है वो हो सकती है ओंडेसेट्रान या मेटोक्लोप्रामाइड। तो इनमें से आप कोई एक medicine उपयोग कर सकते हैं। अगर ज़्यादा वोमिटिंग कंडीशन है तो वो ओंडेसेट्रान की injection आती है और मेटोक्लोप्रामाइड की भी injection आती है, तो उसको भी यूज किया जा सकता है। नेक्स्ट की बात करें तो स्टोन, अगर किसी को पथरी हो गई है यानी पथरी की प्रॉब्लम है, स्टोन हो गया हो गया है, उसकी किडनी में स्टोन हो गया हो, तो वहाँ पे जो सबसे ज़्यादा इफेक्टिव medicine है वो आसमारी। आसमारी जो कि पूर्ण रूप से हर्बल सप्लीमेंट इसमें रहते हैं। आसमारी सिरप जो कि काफ़ी ज़्यादा यूज़फुल मानी जाती है और ये शुगर फ्री भी है। हिमालय का सिस्टोन आता है, ये भी काफ़ी ज़्यादा इफेक्टिव होता है स्टोन के ट्रीटमेंट में। नेक्स्ट की बात करें तो माउथ अल्सर, अगर आपके मुंह में छाले आ गए हों यानी माउथ में छोटे छोटे छाले बन गए हों और आपको खाने में काफ़ी ज़्यादा प्रॉब्लम हो रही है तो उस कंडीशन पे माउथ के माउथ अल्सर के टेबलेट आते हैं जो कि ओराशोर, ओराशोर का ऑइंटमेंट भी आता है, माउथ पेंट जिसको बोलते हैं उसको भी अप्लाई कर सकते हैं, या बी कॉम्प्लेक्स की कैप्सूल आती है उसको यूज़ कर सकते हैं। साथ में फोलिक एसिड की भी टैबलेट यूज़ कर सकते हैं मुंह के छालों को दूर करने के लिए। नेक्स्ट की बात करें तो वो हो सकता है डायरिया, यानी डायरिया अगर किसी को दस्त की प्रॉब्लम है तो वहाँ पे कई सारे medicine उपयोग किए जाते हैं, लेकिन जो मेन मेन medicine है वो हो सकते हैं नॉरफ्लॉक्स टीजेड जिसमें नॉरफ्लॉक्सासिन और टीनिडाजोल, या हो सकता है ओजेड जिसमें ऑफ्लॉक्सिन और ऑर्निडाजोल पाया जाता है। तो इनमें से कोई एक medicine आप यूज़ कर सकते हैं, साथ में आपको ओ आर एस पाउडर लेते रहना है। नेक्स्ट की बात करें तो वह है बॉडी पेन। अगर बॉडी में किसी भी प्रकार का पेन हो रहा हो तो वहाँ पे जीरोडाल पी जिसमें एस्लोफेनेक या पैरासीटामॉल पाया जाता हो, या जीरोडाल एस पी उसका यूज कर सकते हैं, या मैक्सीजेसिक या कॉम्बीफ्लॉम यूज कर सकते हैं। इससे आपको बॉडी पेन जो हो रहा है वो उससे काफ़ी ज़्यादा इफेक्टिव यानी आपको उससे काफ़ी ज़्यादा सुरक्षित महसूस करेगा, यानी आपकी पेन जो है वो गायब हो जाएगी। नेक्स्ट की बात करें यूटीआई, अगर आपके मूत्र मार्ग में किसी प्रकार का इन्फेक्शन हो गया हो तो यहाँ पे हम बात करेंगे सिर्फ जलन। अगर पेशाब में काफ़ी ज़्यादा जलन है तो उस कंडीशन पे जो medicine उपयोग की जाती है डॉक्टर के द्वारा वो एल्कासाल हो सकती है या नीरी हो सकती है या नॉरफ्लॉक्स 400 सौ एम जी की, क्योंकि ये टेबलेट फॉर्म है तो इसको भी साथ में दिया जा सकता है। आप एल्कासाल या नीरी इनमें से कोई एक medicine ले सकते हैं। और अल्कासाल को हमेशा जैसे कि आप दो ढक्कन लेते हैं तो इसमें आधा गिलास पानी में के साथ हमेशा लेना चाहिए। नेक्स्ट की बात करें तो फंगल, अगर किसी को दांत खाज खुजली की प्रॉब्लम है तो जो सबसे ज़्यादा medicine उपयोग की जाती है वो हो सकती है कैंडीफोर्स हंड्रेड एम जी की, टू हंड्रेड एम जी की और फोर हंड्रेड की स्ट्रेंथ में ये मार्केट में आसानी से आपको मिल जाएगी। इसमें पाया जाता है इंट्राकोनाजोल।
या फ्लूकोनाजोल जो कि डेढ़ सौ एम जी इसको आप वीक में एक बार लिया जा सकता है। रिंग आउट जो क्रीम आती है, इसका भी उपयोग दाग की समस्या को ट्रीट करने के लिए किया जाता है। तो इनमें से आप कोई एक medicine ले सकते हैं और साथ साथ क्रीम भी ले सकते हैं। नेक्स्ट की बात करें तो कोल्ड, यानी जब किसी को सर्दी, खांसी या जुकाम की प्रॉब्लम हो तो उसको ट्रीट करने के लिए जो डॉक्टर के द्वारा medicine दी जाती है वो हो सकती है चेस्टान कोल्ड, जिसमें कई सारे साल्ट पाए जाते हैं, सिटर्जिन पाया जाता है, फेनिलिफ्रिन पाया जाता है और पैरासीटामॉल पाया जाता है। या आप टी कोल्ड का उपयोग कर सकते हैं। सेरिडॉन जो कि सर दर्द में भी उपयोग किया जाता है और सर्दी खांसी जुकाम में भी उपयोग किया जाता है। नेक्स्ट की बात करें तो वह है ओंड। अगर कहीं पे किसी प्रकार से आपको कट लग गई हो, वहाँ पे घाव हो गए हो, तो घाव को भरने के लिए सिप्लाडिन या बेटाडिन, क्योंकि बेटाडिन काफ़ी ज़्यादा पॉपुलर है और सिप्लाडिन भी काफ़ी ज़्यादा पॉपुलर है, तो आप क्योंकि पोविडोन आयोडीन सॉल्यूशन दोनों में है तो आप इनमें से कोई भी एक ले सकते हैं घाव को जल्दी हील करने के लिए। नेक्स्ट की बात करें तो आई, अगर किसी प्रकार से आँखों में संक्रमण हो गया हो, आँखों में लालिमा आ गई हो या आँखों से धुंधला दिखाई दे रहा हो, तो उस कंडीशन पे जो आई ड्रॉप यूज किए जाते हैं वो हो सकता है सिप्लॉक्स, क्योंकि ये डॉक्टर के द्वारा सबसे ज़्यादा उपयोग की जाने वाली ड्रॉप होती है जिसमें सिप्रोफ्लॉक्सासिन पाया जाता है, या मॉक्सीसिप आती है जिसमें मॉक्सीफ्लॉक्सासिन पाया जाता है। तो इनमें से आप कोई एक ड्रॉप ले सकते हैं अगर आपको आंखों में किसी प्रकार का जलन महसूस हो रहा हो या आंख में कीड़े पड़ गए हों तो उसको ट्रीट करने के लिए। आई होप दोस्तों ये जानकारी आप लोगों को अच्छी लगी हो। अगर ये जानकारी आप लोगों को अच्छी लगी हो तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लीजिए। अगर ऐसे वीडियो और चाहिए तो हमें comment करके ज़रूर बताएं। थैंक यू दोस्तों।